Hello and welcome friends, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Railway Recruitment 2021 से रिलेटेड बहुत ही बड़ी एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा एंड हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। तो आप कोई से भी जोन से अगर आप बिलोंग करते हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो या फिर आप ग्रेजुएशन में हो या फिर ग्रेजुएशन पास हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। सबसे बड़ी बात तो यही हुई। अभी हाल ही में Railway Recruitment बोर्ड ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर ये बताया है कि आप चाहे टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो या फिर ग्रेजुएशन पास हो, आप इसमें आसानी से अप्लाई कर सकते हो। और उन्होंने यह भी बताया है कि आप कोई से भी रीजन से बिलोंग कर सकते हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अभी मैं आप लोगों को पद विवरण के बारे में बता देती हूँ। पहला आता है हमारा ग्रुप क्लर्क का, तो उसमें अंडर रिजर्व के लिए सीट है 1644, ओबीसी के लिए है 870, ईडब्ल्यूएस के लिए है 111, एससी के लिए है 399 और एसटी के लिए है 187। एमटीएस की अगर हम बात करें पद विवरण में तो अंडर रिजर्व के लिए आता है 1254, ओबीसी के लिए आता है 744, ईडब्ल्यूएस के लिए आता है 185, एससी के लिए आता है 244 और एसटी के लिए आता है 132। अभी क्लर्क के लिए एलिजिबिलिटी आपकी होनी चाहिए ट्वेल्थ पास और एमटीएस के लिए आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए टेंथ पास। आपकी एज 40 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप ये फॉर्म को फिलअप करना चाहते हो यानी कि फॉर्म को भरना चाहते हो तो आप 18 फरवरी 2021 से लेकर के 20 मार्च 2021 तक भर सकते हो। अब बात कर लेते हैं हम कि आपको ये फॉर्म फिलअप करने के लिए क्या-क्या चीज़ें की ज़रूरत होगी। तो आपको सबसे पहले आप, आपकी पासपोर्ट साइज़ जो फ़ोटो होती है उसकी ज़रूरत होगी। तो पासपोर्ट साइज़ जो फ़ोटो है आपका वो पुराना नहीं होना चाहिए, अभी आप करेंटली कैसे दिखते हो वैसी फ़ोटो होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आपका फेस देखा जाएगा और पहचाना जाएगा कि क्या आप वही इंसान हो, ठीक है। उसके बाद आपके पास सिग्नेचर आपका ज़रूरत होगा, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट ज़रूरी है आप लोगों के लिए, तो टेंथ और ट्वेल्थ का जितना आप, आपका जो मार्कशीट है उसका ज़ेरॉक्स भी रखिए और ओरिजिनल मार्कशीट भी अपने पास रखिएगा। फिर पासिंग सर्टिफिकेट जो होता है टेंथ का ट्वेल्थ का वो भी आपके पास होना मैंडेटरी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो वो भी आप अपने पास ज़रूर रखिएगा। अब बात कर लेते हैं हम फ़ीस के बारे में। तो फ़ीस कितना लगेगा इस फॉर्म को भरने के लिए? तो अगर आप अंडर रिजर्व हो या फिर ओबीसी हो तो आपका फ़ीस जो है वो साढ़े चार सौ रुपये लगेगा। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो आपका जो फ़ीस है वो ढाई सौ रुपये यानी कि टू फिफ्टी रुपीज़ लगेगा। अब बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन के बारे में कि एग्जामिनेशन में आपका कितने देर का होगा और कितना क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो जो आपका एग्जामिनेशन है वो आपका नब्बे मिनट का होगा और सौ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। पहला आ जाएगा जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके जो होता है वो आपसे चालीस मार्क्स का पूछा जाएगा, ठीक है।
उसके बाद आता है मैथ्स, यानी कि मैथमेटिक्स से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि तीस मार्क्स का होगा। फिर जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि तीस मार्क्स का पूछा जाएगा। तो टोटल हमारा हो जाता है सौ मार्क्स का एग्जामिनेशन। बात करें अगर हम सिलेबस के बारे में कि क्या-क्या सिलेबस आपका आएगा, क्या-क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन में आएंगे, तो वो आप ऑफिशियल वेबसाइट R R B dot gov dot in पर जाकर के देख सकते हैं। जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया है कि कैसे आपको देखना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, इसका एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। So thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।